कि जिम्मेदारी हर नागरिक की है।
देखिए शरीन जी, इतना गंभीर मसला है, आप इसको hindu मुसलमान हर जगह यहाँ कह रहे हैं। आप मौलाना साहब मुझे आज एक बात बताइए इसी चैनल के माध्यम से, और जरा गौर करके सुनिएगा। मुझे बताइए, ये देश इन भविष्य इन बच्चों को आपने बोला है और ये है, तो आप मुझे बताइए इस देश के अंदर एक कानून होना चाहिए नहीं होना चाहिए? बोलिए आप पहले। आप जवाब दीजिए, एक होना चाहिए, कानून होना चाहिए नहीं होना चाहिए, यूनिफाइड नहीं है, चलिए ठीक है मैं मान।
मैं उनके बीच भी जाऊंगी, हाँ मैं जाती हूँ अभी,
दूसरा, ये रोहिंग्या जो आके बांग्लादेशी बाहर से आए हैं, सीएए कानून बनाया है मोदी जी ने, विरोध करके सड़कों पे शाहीन बाग खड़ा कर दिया। तीसरी बात, आप जब एक कानून है दो बच्चों का है तो आपका दो बच्चों का कानून मानने में क्या बुराई है? तीसरी बात देखिए, सुन लीजिए मौलाना साहब, आप बीच में मत भड़किए, एक एक करके जवाब देना।
एक एक करके, एक एक मैं आती हूँ आपके पास, एक सेकंड, एक सेकंड। हाँ
तीसरी बात देखिए, इस देश के अंदर hindu मुसलमानों ने कभी एक दूसरे को ये नहीं कहा अब हम खुल के हम उनका विरोध कर रहे नहीं। और जैसा अभी अभी हमारे भाई ने कहा, ये देश सनातन देश है, इस देश का आज का नहीं है, ये देश सनातन है। और मैं सनातनी बता दूं, हम ब्रह्मा जो सृष्टि करता पुष्कर में है और अजमेर शरीफ है, हमने कभी नहीं देखा, हम भी जाते हैं वहां।
हाँ
और एक दूसरे वहां के मौलाना से सूफी संत हमारे साथ बैठ के उसी पीस कमेटी में बैठते हैं।
हाँ
तो देखिए, ये विरोध नहीं है, लेकिन विरोध इस बात का कि इस देश की जनता को, इस देश के भविष्य को क्यों नहीं एक कानून, एक झंडा, एक चीज, एक बात नहीं माने, क्यों विरोध करते हैं?
ठीक है। सवाल यही है ना, सवाल यही है कि जब सब साथ में हैं तो फिर ये विरोध और इस तरह की राजनीति और उसमें समाज को कैसे नुकसान।
नहीं करना चाहिए, यही कट्टरपंथी नहीं होनी चाहिए।
मैं दर्शकों के पास, मेरे साथ यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स भी हैं, इनसे बात कर लेते हैं। आपसे पहले मैं पूछती हूँ, बताइए जब इस तरह की डिबेट होती है तो आप लोगों के मन में क्या चलता है जब ऐसे मुद्दे समाज में उठते हैं तो?
मैम, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि हमारे देश में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में फ्रीडम ऑफ स्पीच का हक सबको है, लेकिन उस फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे जो डिफॉर्मेशन की जाती है, लोगों को बदनाम करने की कोशिश की जाती है, हमारे खुद के प्रधानमंत्री को बदनाम करने की कोशिश की जाती है, तो वो चीज़ कहीं ना कहीं गलत है।
हम्म हम्म हम्म
और रिलीजन के बेस पे तो बिल्कुल भी जो है मुद्दा नहीं बनाना चाहिए। ये बाकी मुद्दों से भटकाने की साजिश है कहें कि राजनीतिक पार्टियों की।
हम्म आप बताइए।
मैम, मेरा ये कहना है कि अभी सर ने यहाँ पे बोला था कि हमने इतना दिया है मुसलमानों को, तो सर आप ये कहना चाहते हैं एक तरीके से कि सही में अभी देश सिर्फ एक ही रिलीजन पे चल रहा है? जैसे अभी उन्होंने बोला कि यहाँ पे सारे रिलीजन एक ही समान है यहाँ पे, तो उन्होंने बोला कि जैसे वोट देना हमारा एक ही सबका सेम होता है, तो आपने अभी ये बोलने की कोशिश करी है कि सर एक ही रिलीजन का यहाँ पे डोमिनेंस चलता है। ऐसा नहीं है सर, ये एक कंट्री में सारी सॉवरेनिटी है, यहाँ पे सारे रिलीजन एक ही समान माने जाते हैं यहाँ पे। सर आपके चैनल, आपके इतने फॉलोअर्स हैं, आप यही समझाओगे शायद, या आपके स्पीच से यही लग रहा है कि आप एक ही रिलीजन पे बोल रहे हो बस।
ये देखिए, आप लोग सुनिएगा, जब आप लोग झगड़ते हैं ना, लड़ते हैं, तो इन लोगों की बातें भी सुन लीजिएगा। कोई और पीछे से कुछ कहना चाहता है? जी बताइए, माइक दीजिए, बताइए।
जी हाँ, आप इन सबको देख रहे हैं, ये सब अलग अलग धर्मों से हैं। अब हर कोई एक देश के अंदर सबका अपना धर्म से एक अटैचमेंट होता है, राइट? बट उस अटैचमेंट से हट के हम लोग देखें, ये लोग इतने भड़के हुए हैं। क्यों भड़के हुए हैं? क्योंकि इन लोगों को इस चीज़ का सोल्यूशन नहीं मिल रहा है। और हम लोग वो एज अ जर्नलिस्ट और इस फील्ड में हम लोग हैं, हम उस चीज़ को समझ पा रहे हैं कि सही मायने में कौन कितना वैल्यू रखता है। हम सही को भी समझ पा रहे हैं, गलत को भी रख पा रहे हैं, और हम लोग फ़र्क नहीं कर रहे।
नाम क्या है आपका?
सुजैन कश्यप।
सुजैन, बहुत महत्वपूर्ण बात बोली है। और विक्रमादित्य जी, अब आप मुझे बताइए, फिर एक एक करके मैं रिएक्शन बाकियों से भी लूंगी। सोल्यूशन नहीं है क्या जो ये लोग कह रहे हैं? ये बच्चे हैं छोटे, हमारे पास निवारण नहीं है क्या इसका?
निवारण क्यों नहीं है मुझे बताइए ना। इस देश के अंदर पिछले अगर आज़ादी के बाद का लेवल देख लें और आज जो विषय चल रहा है अजान और इसका मुसलमान का है क्यों?
हाँ।
वास्तविक तौर पे अजान और हनुमान का कोई डिफरेंस नहीं है, सब अपने अपने धर्म को पालन कर रहे हैं, बड़े आनंद से पालन कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन दिक्कत वहां जाती है जहां राजनीति करने शुरू कर देते हैं, जबरदस्ती मोदी का विरोध करना शुरू कर देते हैं।
हम्म
मैं आपको एक फैक्ट डाटा देता हूं, अगर इन सबके सामने फैक्ट करता हूं, पिछले 70 सालों में इस देश में विभिन्न पार्टियों ने राज किया और इस देश के अंदर हाँ muslim जो माइनॉरिटी कमीशन था, माइनॉरिटी जो बेसिकली मिनिस्ट्री रही है, उसके अंदर बजट रहा करीब करीब 1000 करोड़ के आसपास का, 700 करोड़ के आसपास का बजट रहता था।
हम्म
और 700 करोड़ बजट वो किस में खर्च किया जाता था? 2012 से पहले की बात। वो 700 करोड़ का जो बजट होता था वो केवल हज यात्रा के ऊपर खर्च किया जाता था, मुसलमानों को लाभ देने के लिए कि मुसलमानों के नाम पर माइनॉरिटी कमीशन के द्वारा काम किया जा रहा है, और हज यात्रा पर 700-800 करोड़ रुपए खर्च कर दिए जाते थे। मोदी जी आए और उन्होंने उस व्यवस्था को बदला और आपको जान के आश्चर्य होगा कि पिछले 5 सालों में 22,000 करोड़ रुपए सरकार की तरफ से खर्च किए गए हैं मदरसों के मॉडिफिकेशन के लिए, मदरसों की एजुकेशन क्वालिफिकेशन करने के लिए।
हम्म नहीं, वो बात ठीक है, वो बात आपकी ठीक है।
और तो और हम
मैं ये कह रही हूँ आप ठीक है, ये तो muslim भी जानते हैं, और जब वोट देने के बाद नहीं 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 नहीं, आप चुनिंदा लोगों को कहकर एक पूरे समाज को हम नहीं कह सकते ना।
नहीं जानते, ये बात पता ही नहीं चल रही ना।
मैं ये कह रही हूँ कि हमारे पास इसका निवारण नहीं है क्या? जल्दी से फिर बाकी लोगों के पास
अगर आज हज यात्रा के ऊपर जिस प्रकार से मोदी
आती हूँ। अरे आप लोग फिर शुरू हो गए, आप लोग फिर चिल्लाने लग गए। आराम आराम से बात कीजिए ना, आराम आराम से।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।